दोस्तों नीड फॉर स्पीड तो बहुत बार खेला होगा, और जब खेला होगा ना तो ऐसी फील आई होगी यार एक दिन मैं भी बिहाइंड द व्हील्स बैठता हूँ हॉट सीट पे और उड़ाऊं कारों को। लेकिन दोस्तों इतना भी आसान नहीं है। माना कि हाई स्पीड मैन्यूवरेबिलिटी है, माना कि एकदम तेज स्पीड है, रफ्तार है, एड्रेनालिन रश है, लेकिन उससे भी सबसे ज्यादा है पसीना, गर्मी। होता क्या है ना, ये जो कार होती है ना, इन कार के अंदर एफिशिएंसी इंप्रूवमेंट, परफॉर्मेंस इंप्रूवमेंट, इस सब पे ध्यान रखा जाता है, लेकिन ड्राइवर की लग्जरी पे कोई भी ध्यान नहीं होता। वो प्रायोरिटी लिस्ट में सबसे नीचे होता है, वो भी जब पन्ना खत्म हो जाता है ना उसके बाद लिखी हुई होती है, यानी लिखी हुई भी नहीं होती है। अब इस केस में जो ड्राइवर के सूट बने जाते हैं वो बनाए जाते हैं सिर्फ इसलिए कि अगर इन केस आग लग जाए तो ड्राइवर के आग नहीं लगनी चाहिए, जो रेसिंग कार का ड्राइवर है वो बच जाना चाहिए, बिकॉज ह्यूमन लाइफ सबसे इंपॉर्टेंट है। लेकिन जब कार चल रही है, जब कार के अंदर एक ड्राइवर हॉट सीट पे बैठा है, वो रेसिंग कार को भगाया जा रहा है, वो रेसर जो है, उस वक्त जब टेम्परेचर्स हैं वो कार के अंदर पहुंच जाते हैं तकरीबन 115 डिग्री फ़ारेनहाइट तक, लेकिन अलाउड टेम्परेचर्स होते हैं 95 डिग्री फ़ारेनहाइट तक, यानी जितना अलाउड है उससे भी टेम्परेचर ज्यादा निकल गए। और वहां पे सबसे बड़ी प्रॉब्लम आ जाती है पसीने की और गर्मी की। अब उसके लिए बहुत सारे टेढ़े मेढ़े जुगाड़ तिकड़म बिठाए हुए हैं, लेकिन जब परफेक्ट सॉल्यूशन चाहिए था तो सबने देखा ऊपर, भगवान की साइड नहीं, Space Race की साइड। क्योंकि NASA से पूछा गया कि भाई अगर कोई सॉल्यूशन है तो बता दो, लेकिन एक्चुअली NASA का कमाल ऐसा है ना, NASA के पास अगर कोई चीज का सॉल्यूशन होता है तो अपने आप ही मार्केट में आके बोल देता है हाँ भाई किसी को चाहिए हो तो हमने बना दिया है। बात ही कुछ ऐसी है दोस्तों, आज के इस वीडियो में बात करने वाले हैं अपन स्पेस सूट से रेसिंग कार के सूट्स की, या फिर बात करेंगे Space Race से Car Race तक की जर्नी की, एक सिंपल बेसिक कॉन्सेप्ट से बने हुए एक सिंपल बेसिक आइडिया की। दोस्तों मैं हूं तुम्हारा mentor friend ManishPurohit, I am a former ISRO scientist, और आज मैं Space Race वाली सीरीज में वीडियो लाया हूं। ऑलरेडी इस सीरीज में काफी वीडियोस आ चुके हैं, तुम जाके एक्सप्लोर कर सकते हो, वो मैंने बहुत पहले रिकॉर्ड करे थे और अब अपना चैनल बहुत फ्लरिश कर गया है, तो हो सकता है मेरे काफी फ्रेंड्स ने इन वीडियोस को नहीं देखा हो। गो एंड चेक आउट दोस्तों, इसमें भी काफी अच्छी बातें करी है मैंने। आज के वीडियो में मैं बात करूंगा Space Race से Car Race तक की। देखो बात हुई क्या दोस्तों, Astronauts को जब स्पेस में भेजने की बात हुई, चांद पर लैंडिंग कराने की बात हुई, तो बहुत सारी चीजें निकली। जैसे कि निकला वहां पे वाटर प्यूरिफाइंग सिस्टम, वहां पे निकला सीटी स्कैन, वहां पे निकला मोबाइल कैमरा, वहां पे निकला लैपटॉप। अब ये जो सारी चीजें हैं भाई, Astronauts तो चांद पे जाके आ गए, चांद का भी सर्वे कर लिया, वापस भी उनको लेके आ गए धरती पे, उनने अपनी जिंदगी भी जी ली, NASA ने भी बहुत नाम ख्याति कमा लिया, सब कुछ हो गया। लेकिन जो लैपटॉप्स हैं, मोबाइल कैमराज हैं, स्क्रैच रेजिस्टेंट ग्लासेस हैं, वाटर प्यूरिफाइंग सिस्टम्स हैं, इनने आम आदमी की जिंदगी को इतना आसान कर दिया, रादर टेक्नोलॉजी को इतना पुश मिला इन सारी चीजों से कि आज की तारीख में बिना लैपटॉप के आप किसी भी बड़ी फर्म में तो सोच ही नहीं सकते कि कोई कोडिंग कर रहा होगा, कोई प्रोग्रामिंग कर रहा होगा, कि आप एक सॉफ्टवेयर इंजीनियर हो और आपके पास लैपटॉप ना हो।
दोस्तों, ये सारे स्पिन ऑफ्स हैं। स्पिन ऑफ्स मतलब जब आप किसी पर्टिकुलर निश एरिया में, एकदम फोकस्ड एरिया में, कुछ फोकस्ड रिसोर्सेज के साथ कुछ पर्टिकुलर रिक्वायरमेंट्स को मीट करने के लिए कोई काम करते हैं, एंड देन यू रियलाइज कि यार ये जो मैंने कर दिया, जो मैंने बना दिया, इसकी बहुत बड़ी एप्लीकेशन हो सकती है, ये आम आदमी तक अगर पहुंचा दिया जाए तो ये बहुत बड़ा कमाल कर सकता है। उन स्पिन ऑफ्स में एक नाम आता है दोस्तों, वो नाम आता है फेज चेंज मटेरियल का। हुआ क्या था, जब Astronauts हैं वो स्पेस में जाते हैं तो उनके लिए लाइफ थोड़ी सी डिफिकल्ट हो जाती है। कैसे? टेम्परेचर्स जो हैं वो प्लस 112 डिग्री सेंटीग्रेड से माइनस 112 डिग्री सेंटीग्रेड तक फ्लक्चुएट हो जाते हैं। भाई वहां पे रेडिएशन जो है उसको रोकने के लिए ओजोन नहीं है, तो सूरज महाराज जो हैं वो जो कुछ भी फेंक रहे हैं वो सीधा आप पे आके भिड़ रहा है। वहां पे जो और हाई एनर्जी पार्टिकल्स हैं वो भी आपकी साइड आ रहे हैं, एंड वहां पे ऑक्सीजन भी नहीं है, प्रॉब्लम, राइट। इन सबको सोल्व करने के लिए बनाया जाता है एक स्पेस सूट। स्पेस सूट अपने आप में पूरा एक इकोसिस्टम, पूरा एक एटमॉस्फेयर लेके चलता है जो हर चीज को कंट्रोल करता है, जो प्रेशर को कंट्रोल करता है, जो टेम्परेचर को कंट्रोल करता है, जो आपको ऑक्सीजन देता है, जो आपके पसीने की, आपके वेस्ट रिमूवल की, डिस्पोजल की सारी प्रॉब्लम सॉल्व करता है। अब वहां पे एक प्रॉब्लम ये आ गई थी कि मैन्यूवरेबिलिटी और ऑपरेशन जो करना है मुझे स्पेस सूट पहन के, उसमें जो ग्लव्स हैं मेरे, उनके थ्रू हीट की प्रॉब्लम आ रही थी, क्योंकि जब बाहर गर्मी ज्यादा थी तो वो प्रॉपरली उसको रोक नहीं पा रहे थे, और बाहर ठंड ज्यादा थी तो भी प्रॉब्लम आ रही थी। और NASA एक्सप्लोर कर रहा था कोई ऐसा सॉल्यूशन कि कुछ ऐसे स्पेस ग्लव्स बना दिए जाएं जो कि हीट को कंट्रोल कर सके। यानी अगर कोई ऐसा मटेरियल मुझे मिल जाए जो बहुत ज्यादा गर्मी हो तो उसको एब्जॉर्ब कर ले, लेकिन टेम्परेचर ना बढ़ने दे, और अगर बहुत ज्यादा ठंड हो तो अपने अंदर से गर्मी जनरेट करके टेम्परेचर को रेगुलेट कर दे। कुल मिला के एक ऐसी चीज चाहिए थी, फिजिक्स और केमिस्ट्री जहां पे बीच में मिलती है, जिसको कहते हैं फेज चेंज मटेरियल्स, जहां पे फिजिक्स भी है, केमिस्ट्री भी है, और दोनों का मिक्सचर बनता है, वहां पे सॉल्यूशन मिला था NASA को। तो NASA ने 1980s में जब इस प्रोसेस को एक्सप्लोर करना चालू किया, they did very extensive research on that. लेकिन माना ये आइडिया कभी ऑर्बिट में नहीं गया, कभी स्पेस में नहीं गया, लेकिन इस आइडिया को एक बहुत बड़ा मार्केट, एक बहुत बड़ा कस्टमर मिला जब बात हुई रेसिंग कार्स की। रेसिंग कार्स के अंदर दोस्तों सब कुछ होता है, बस एक चीज नहीं होती, वो है temperature regulation. When the racing car के अंदर जो ड्राइवर है वो हॉट सीट पे बैठ के कार को भगा रहा है 300 किलोमीटर पर आवर की स्पीड से। अब जस्ट थिंक अबाउट इट, आप 115 डिग्री फ़ारेनहाइट टेम्परेचर पे हैं, आप कार को भगाए जा रहे हैं, आपके पसीना आ जाता है, उस पसीने को आप एडजस्ट करना चाह रहे हो, पसीने की बूंद अगर पीठ की साइड चल रही है तो गुदगुदी मचा देती है। अब ऐसे केस में अगर ध्यान भटका तो कुछ भी हो सकता है, राइट। आप हार तो सकते ही हैं, एक्सीडेंट भी हो सकता है, लेकिन इन सारी चीजों का तो थोड़ा बहुत ध्यान रखा जाता है, जिस तरीके का फैब्रिक यूज करते हैं, जिस तरीके का डिजाइन होता है, वो उनका जो सूट होता है, रेसिंग सूट जो होता है। लेकिन हीट जनरेट अगर हो रही है तो उस जनरेशन ऑफ हीट को स्किन तक ट्रांसफर होने से नहीं रोका जा रहा था, यानी कहीं ना कहीं you have to bear the heat. ऐसे केस में हुआ ये कि एक्सप्लोर किया गया कि जो फेस चेंज मटेरियल है जो कि यूज कर रहा है NASA, NASA जो प्रपोज कर रहा है स्पेस सूट के अंदर यूज करने के लिए, जिनकी खास बात ये बताई जा रही है कि वो हीट को इस तरीके से गायब कर देते हैं कि पता भी नहीं चलता। होता यह कि अगर बाहर गर्मी ज्यादा है तो उस गर्मी को एब्जॉर्ब करके वो अपना फेस चेंज कर लेंगे, लेकिन टेम्परेचर नहीं बढ़ने देंगे। जस्ट लाइक कि भाई जो बर्फ है वो जीरो डिग्री पे ही बर्फ है और जीरो डिग्री पे ही पानी हो गई, यानी उसने हीट तो एब्जॉर्ब करी लेकिन टेम्परेचर अभी भी जीरो डिग्री रह गया। अ, मैं बर्फ नहीं भेज रहा हूं ऊपर, फेस चेंज मटेरियल में बर्फ नहीं होती। There are so many different examples. जैसे एक सबसे बेसिक एग्जांपल तो है वो है पैराफिन। तो जब अंदर टेम्परेचर ज्यादा है तो ये फेस चेंज मटेरियल उस टेम्परेचर को लेके अपना फेस चेंज कर देते हैं, और अगर टेम्परेचर बाहर ज्यादा है तो उस बाहर वाले टेम्परेचर को अंदर नहीं आने देते, रेदर बीच में ही उस टेम्परेचर को रोक कर अपना फेस चेंज कर लेते हैं। यानी कुल मिला के वो कुछ भी करेंगे वो अपने टेम्परेचर को चेंज नहीं होने देंगे, और वो जो टेम्परेचर होता है वो mostly in phase change material का जो मेल्टिंग पॉइंट है उसके पास रहता है। यानी अगर मैं कोई एक ऐसा फेस चेंज मटेरियल बना लूं जिसका मेल्टिंग पॉइंट मेरे शरीर के टेम्परेचर, नॉर्मल टेम्परेचर के आसपास है, तो प्रॉब्लम सॉल्व। लेकिन बात यह थी कि भाई सबसे ज्यादा जो गर्मी हो रही थी, जो पसीने की प्रॉब्लम हो रही थी, वो हॉट सीट पे हो रही थी। यानी जो मेरे रेसिंग कार के ड्राइवर्स हैं उनके लिए जो भी आप बनाएंगे वो उनका इनर वियर, वो उनका अंडरवियर या इनर गारमेंट होगा। अब उसके लिए सबसे बड़ी प्रॉब्लम यह है कि वहां पे you have to be very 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 cautious, क्योंकि वो एक ऐसा एरिया है कि अगर वहां पे कुछ भी गड़बड़ होती है तो it can be very harmful and dangerous. तो सारे ध्यान रखे गए, सारी रेगुलेशंस का ध्यान रखा गया। तो एक सबसे बड़ा सवाल ये आ गया कि ये फेस चेंज मटेरियल कहीं ऐसा तो नहीं है कि ठीक है अभी ये हीट को तो रोक लेगा, लेकिन अगर इन केस कोई एक्सीडेंट हो जाता है तो ऐसा तो नहीं कि सबसे पहले आग पकड़ ले। तो उस चीज को भी एक्सप्लोर किया गया एंड फाइनली जो सॉल्यूशन निकल के आया वो ऐसा था कि इनर वेयर बनाए गए इन रेसिंग कार के ड्राइवर्स के लिए, चाहे वो नैस्कार हो, चाहे वो एफ वन हो, चाहे वो कोई सी भी, कोई सी भी रेस हो जहां पे हाई स्पीड कार्स रन कर रही हैं, जहां पे टेम्परेचर्स बहुत बढ़ जाते हैं, क्योंकि उन कार्स के अंदर तो बेचारे ड्राइवर्स के लिए एसी और पंखा भी नहीं होता है। तो वहां पे जब ये सॉल्यूशन निकला तो इस सॉल्यूशन ने सबसे बड़ी चीज ये करी कि स्वेटिंग की रेट को 40% कम कर दिया। और अगर आप सब जानते हैं दोस्तों कि अगर स्वेटिंग कम हो जाती है तो जिस तरीके से स्वेटिंग कम हो जाती है तो मैं भी बहुत आसानी से ये सारे लेक्चर्स रिकॉर्ड कर पाता हूं। So just think about when you are driving at 300 kilometre per hour और आपकी स्वेटिंग 40% कम हो गई, यानी आपकी कॉन्शियसनेस, आपका कंट्रोल, आपका जो एड्रेनालिन रश है आप उसको भी कंट्रोल कर पाएंगे, आपकी हार्ट बीट आराम रहेगी, आपका ब्लड फ्लो नॉर्मल रहेगा एंड जितना ज्यादा बेटर कंट्रोल रहेगा उतने कम आप एरर करेंगे एंड उतना ही ज्यादा चांसेस बढ़ जाएगा आपका लैप जीतने का।
एंड दिस हैज रिजल्टेड, काफी सिमुलेशंस करे गए और देखा गया कि yes, with this improved clothing, जहां पे फेस चेंज मटेरियल यूज हो रहा है, वहां पे रेसिंग कार ड्राइवर्स जो थे उनकी परफॉर्मेंस ड्रास्टिकली इंप्रूव हुई थी। सो, दोस्तों ये था एक छोटा सा वीडियो जहां पे एक बेसिक साइंस और फिजिक्स के कॉन्सेप्ट ने जिसको यूज किया जाने वाला था स्पेस सूट डिजाइन में, उसने अपना रास्ता बनाया रेसिंग कार की दुनिया में और आज ऑलमोस्ट हर रेसिंग कार कंपटीशन में यूज हो रहा है, वो है फेस चेंज मटेरियल। सो दोस्तों अगर वीडियो पसंद आया तो लाइक करो, शेयर करो, सब्सक्राइब करो, बेल आइकन जरूर दबा देना और अभी इस Playlist के सारे वीडियो देख डालो, क्योंकि सभी वीडियोस में कुछ ना कुछ टेक्नोलॉजी ऐसी बताई है मैंने जो Space Race से निकली थी लेकिन अपनी लाइफ को बहुत ही कंफर्टेबल करती है। मिलेंगे दोस्तों अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद। क्यों दोस्तों मजा आया ना? एक्चुअली ये जो वीडियोस होते हैं ना, ये अपनी इनक्विजिटिवनेस को, अपनी ईगरनेस को, फिजिक्स को जानने की जो अपनी इच्छा है ना, उसको काफी बढ़ा देते हैं। अगर उसी के साथ, उसी के साथ इन्हीं वीडियोस के साथ अगर वही मेंटर तुमको फिजिक्स पढ़ा भी दे तो सोने पे सुहागा हो जाएगा। यानी मैं कहूंगा कि भाई मेरी तो पांचों उंगलियां क्या दसों उंगलियां मेरी घी में आ जाएंगी। सो दोस्तों ऐसी एक अपॉर्चुनिटी मैं तुम सब बच्चों के लिए लाया हूं। मैं अनअकैडमी एटम्स यूट्यूब चैनल पे फ्री में सबको लाइव फिजिक्स पढ़ाता हूं, रोज लाइव आता हूं यूट्यूब चैनल अनअकैडमी एटम्स पे। मैं पढ़ा रहा हूं जेई के लिए फिजिक्स, चाहे वो जेईई मेन हो चाहे एडवांस हो। रेदर मैं बोलूंगा दोस्तों इलेवन ट्वेल्थ के बच्चे जो फिजिक्स पढ़ना चाहते हैं, चाहे वो कोई भी एग्जाम के लिए प्रिपेयर कर रहे हैं, I am there for you, I am teaching it completely and totally free for you guys. तुम सबके लिए मैं लाइव और फ्री पढ़ा रहा हूँ। अपार्ट फ्रॉम दैट दोस्तों, मैं अनअकैडमी ऐप पे भी स्पेशल क्लासेस ले रहा हूँ जो कि फ्री होती हैं और वो भी लाइव क्लासेस होती हैं, और वहाँ पे भी मैं सभी बच्चों को गाइड कर रहा हूँ और मेंटर कर रहा हूँ फिजिक्स के लिए। लेट्स अंडरस्टैंड फिजिक्स। फिजिक्स से अपन प्यार करना सीखें, फिजिक्स को अगर अपन समझें तो अपने कॉन्सेप्ट्स रॉक सॉलिड हो जाते हैं, और अगर एक बार कॉन्सेप्ट्स रॉक सॉलिड हो गए दोस्तों तो नंबर भी आएंगे, अच्छा परफॉर्मेंस भी होगा और मन से डर भी निकल जाएगा। अगर तुमको मेरे को सर्च करना है अनअकैडमी ऐप पे तो तुमको सर्च करना पड़ेगा Manish ISRO, M A N I S H I S R O, Manish ISRO. ये मेरा आईडी है दोस्तों, जिससे कि तुम मेरे को सर्च कर सकते हो, मेरे को फॉलो कर सकते हो, मेरे को रिव्यूज दे सकते हो और अपना प्यार दिखा सकते हो। अगर तुम किसी भी सब्सक्रिप्शन को लेना चाहते हो अनअकैडमी ऐप पे, या तुम फ्री क्लासेस को अनलॉक करना चाहते हो, तो फ्री क्लासेस को अनलॉक करने के लिए you can use the code Nimbus. बिल्कुल अपना दिल वाला निम्बस, प्यार वाला Nimbus, N I M B U S. Nimbus का कोड यूज करोगे दोस्तों तो जितना भी फ्री मटेरियल है सब अनलॉक हो जाएगा तुम्हारे लिए। और अगर तुम कोई सब्सक्रिप्शन लेते हो, कोई लॉन्ग टर्म कोर्स की प्लानिंग करते हो अनअकैडमी ऐप पे, तो वहां पे भी N I M B U S तुमको टेन परसेंट एक्स्ट्रा डिस्काउंट दिलाएगा दिल से।
प्यार से। तो दोस्तों फिर से बता दूं, मैं हूं तुम्हारा mentor friend ManishPurohit, Unacademy Atoms YouTube channel पे रोज आता हूं, लाइव फिजिक्स पढ़ाता हूं फील के साथ रॉक सॉलिड कॉन्सेप्ट्स बनाने के लिए। चाहे तुम कोई भी हो, नीट एस्पायरेंट, जेई एस्पायरेंट, KVPY, NSEP, कोई भी एग्जाम की प्रिपरेशन कर रहे हो, फिजिक्स तुमको मैं पढ़ा दूंगा। अपार्ट फ्रॉम दैट अनअकैडमी ऐप पे भी आता हूं in special live classes. See ya there दोस्तों, लव यू ऑल, जय हिंद।